Australia के खिलाफ पहले वनडे के लिए team india के ग्यारह खिलाड़ियों का हुआ ऐलान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the V I P T V के एक और नए वीडियो में। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं team india के उन ग्यारह खिलाड़ियों की जिन्हें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले वनडे के लिए शामिल किया गया है और किन खिलाड़ियों को बाहर किया गया है। साथ ही दोस्तों आपको बताएंगे ये मैच कितने टाइम टीवी पर आएगा और किस चैनल पर आप इसे लाइव देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर में बात करेंगे, ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान बल्लेबाज स्टीव स्मिथ ने team india के खिलाफ जहर उगला है और भारतीय टीम को चुनौती दी है। तो दोस्तों आपको बताएंगे कि आखिर स्मिथ ने team india को लेकर क्या कहा है। साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर में हम बात करेंगे कि team india को हराने के लिए ऑस्ट्रेलियाई टीम ने अचानक एक खतरनाक गेंदबाज को शामिल किया है। इस खबर के बारे में भी आपको बताएंगे कि कौन सा खतरनाक गेंदबाज है जिसे ऑस्ट्रेलिया ने अचानक शामिल करके team india के लिए खतरा पैदा किया है। बात करेंगे इन सभी खबरों के बारे में, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप team india को सपोर्ट करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए आपका ज्यादा समय न लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों एक बड़ी ही दुख पहुंचाने वाली खबर आ रही है, team india के तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज के पिता का निधन हो गया है। जी हां दोस्तों, team india के साथ ऑस्ट्रेलिया दौरे पर गए तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज के पिता का निधन हो गया है। सिराज के पिता मोहम्मद गौस महज तिरपन साल के थे। वो फेफड़े से जुड़ी बीमारी से पीड़ित थे। सिराज के पिता ने हैदराबाद के अस्पताल में आखिरी सांस ली। खबर के मुताबिक मोहम्मद सिराज को ये खबर उस वक्त मिली जब वो प्रैक्टिस से होटल लौट रहे थे। दोस्तों सिराज इस वक्त ऑस्ट्रेलिया में पंद्रह दिन के क्वारंटाइन में है और इस वजह से वो पिता के अंतिम संस्कार में नहीं जा पाएंगे। बता दें मोहम्मद सिराज के पिता एक ऑटो चालक थे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने बेटे को किसी चीज की कमी नहीं होने दी। अपने पिता की मौत के बाद गमगीन सिराज ने कहा कि वो उनके सपने को पूरा करेंगे। उनके पिता का सपना था कि सिराज team india की सेवा करे। सिराज ने कहा, मेरे पिता का हमेशा से सपना था कि मैं देश का नाम रोशन करूं और वो मैं जरूर करूंगा। मैंने अपनी जिंदगी के सबसे बड़े समर्थक को खो दिया है। ये बेहद ही दुखद का पल है। मुझे देश के लिए खेलते देखना उनका सपना था। मैं खुश हूँ, मैं उन्हें समझ सका और उन्हें खुश कर सका। तो दोस्तों इस दुख की इस घड़ी में आप सिराज के लिए कमेंट करके सहानुभूति जरूर दें।
दोस्तों वहीं अब बात करें team india के ऑस्ट्रेलिया दौरे की, तो कोरोना के बावजूद आधे घंटे में बिके भारत Australia one day T twenty series के सभी टिकट। जी हां दोस्तों, भले ही दुनिया भर में कोरोना वायरस का डर चारों ओर फैला हो, लेकिन इसके बावजूद क्रिकेट फैंस का जुनून सातवें आसमान पर है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सत्ताईस नवंबर से वनडे सीरीज का आगाज हो रहा है और इसके बाद तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज भी होनी है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इन दोनों सीरीज के सभी टिकट बिक गए हैं। कोरोना वायरस के बावजूद ये टिकट महज आधे घंटे में बिक गए। शुक्रवार को क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने सीरीज के दो वनडे और तीन टी ट्वेंटी मैचों के लिए टिकटों की ऑनलाइन बिक्री की और महज तीस मिनट में सभी टिकट बिक गए। हालांकि पहले वनडे के लिए अभी भी उन्नीस सौ सीट बची हुई है, लेकिन अगले दो वनडे और तीन टी ट्वेंटी मैचों के लिए स्टेडियम हाउसफुल हो चुका है। तो दोस्तों इस बार भरे स्टेडियम में क्रिकेट का मजा आप ले सकेंगे, जहां पर team india को सपोर्ट करने के लिए भारतीय फैंस की संख्या सबसे अधिक है। दोस्तों बात करें एक और बड़ी खबर की, ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान बल्लेबाज स्टीव स्मिथ ने team india के खिलाफ जहर उगला है और भारतीय टीम को चुनौती दी है। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और भारत जैसी दो सबसे बेहतरीन और मजबूत टीम के बीच शुरू होने वाली सीरीज को लेकर हर कोई काफी उत्साहित नजर आ रहा है। सत्ताईस नवंबर से ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच वनडे सीरीज के साथ दौरे का आगाज हो रहा है, जिसे लेकर दोनों ही टीमें मैदान में जमकर पसीना बहा रही है और एक दूसरे को हराने को बेताब है। लेकिन जुबानी जंग भी धीरे धीरे तेज होती जा रही है। ये दो टीमें जब मुकाबले में हो और जुबानी जंग ना हो, ऐसा बहुत कम ही देखा जाता है। इसी जुबानी जंग के बीच ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान स्टीव स्मिथ ने भी अपनी टीम को बेहतर बताने की कोशिश कर भारतीय टीम को अपने पेस अटैक के नाम पर चेताया है। उन्होंने कहा है कि हमारे तेज गेंदबाज भारतीय बल्लेबाजों की धज्जियां उड़ा देंगे। डेढ़ सौ की रफ्तार से आती हुई गेंद का सामना करना उनके लिए आसान नहीं होगा। तो वहीं उन्होंने कहा कि रोहित शर्मा इस बार टीम में नहीं है, तो ऐसे में team india को हराना और ही आसान होगा। वैसे दोस्तों आप कमेंट करके बताएं, क्या रोहित के ना रहने से team india कमजोर हो सकती है? अब दोस्तों बात करें आज की सबसे बड़ी खबर की, तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले वनडे के लिए team india के ग्यारह खिलाड़ियों का हुआ ऐलान। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं सत्ताईस नवंबर से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला वनडे मैच शुरू होने जा रहा है। दोस्तों यह मैच सुबह नौ बजे से शुरू होगा और इसे आप सोनी स्पोर्ट्स पर लाइव देख पाएंगे। जी हां दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया दौरे पर ब्रॉडकास्ट का अधिकार सोनी चैनल ने हासिल किए हैं, तो ऐसे में ये मैच स्टार स्पोर्ट्स पर आप नहीं देख पाएंगे।
इसे देखने के लिए आप Sony ten one, Sony ten three और सोनी सिक्स पर देख सकते हैं। तो वहीं मोबाइल पर देखने के लिए सोनी लिव ऐप डाउनलोड करें। दोस्तों, इस पहले मुकाबले के लिए team india के ग्यारह खिलाड़ियों का ऐलान हो चुका है। तो सत्ताईस नवंबर को पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया को हराने के लिए शिखर धवन और के एल राहुल को पारी की शुरुआत करेंगे। तो वहीं कप्तान कोहली ने मयंक अग्रवाल, श्रेयस अय्यर, हार्दिक पांड्या को शामिल किया है। तो बॉलिंग में रविंद्र जडेजा, युजवेंद्र चहल, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और नवदीप सैनी को शामिल किया है। तो दोस्तों, आप लाइक और कमेंट करके बताएं, क्या team india पहले वनडे में ऑस्ट्रेलिया को हरा पाएगी? कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।